Hello everyone, welcome back to Vandana ki rasoi. गर्मियाँ शुरू होते ही सबसे पहले जिस ड्रिंक की याद आती है वो है शिकंजी। तो अगर शिकंजी का मसाला हमारे पास पहले से ही रेडी हो तो इसे बनाना बहुत ही आसान हो जाता है। तो शिकंजी बनाने से पहले आइए उसका मसाला देख लेते हैं कैसे बनाना है, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो आइए देखते हैं ये मसाला कैसे बनता है। तो शिकंजी मसाला बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर चार चम्मच जीरे के लिए हैं, यानी कि दोनों में मैंने दो दो चम्मच जीरे के ले लिए हैं। दोनों की सेम क्वांटिटी ही है, नॉर्मल जीरा है जो हम वैसे सब्जी में यूज़ करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम एक जीरे को भून लेते हैं, यानी कि हम पहले दो चम्मच जीरा जो है वो उसको भून लेते हैं। तो जीरा भूनने के लिए हम फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखेंगे और बिल्कुल स्लो फ्लेम पर ही हम जीरे को धीरे-धीरे भून लेंगे। तो ये देखिए जीरा थोड़ा-थोड़ा भूनना शुरू हो गया है, तो इसे बिल्कुल ही स्लो फ्लेम पर हम धीरे-धीरे भूनते रहेंगे। तो देखिए जीरे में से धुआं निकलना शुरू हो गया है। It means हमारा पैन जो है वो अच्छे से हीट हो गया है और इस टाइम पर हम गैस को बंद कर देंगे और ऐसे ही जीरे को भूनते रहेंगे। इसे अच्छे से हिलाते रहिए। तो ये देखिए जीरा जो है वो अच्छे से भुन गया है। इसको बहुत ज़्यादा हमने डार्क नहीं करना है। अब हमने इसे प्लेट में निकाल दिया है और प्लेट में इसे अच्छे से फैला दें ताकि ये ठंडा हो जाए। तो जीरा हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। ये दो चम्मच हमने भुना हुआ जीरा लिया है और अब हम इसमें दो चम्मच जो हमने जीरा नहीं भुना है वो डाल देंगे, यानी कि कच्चा जीरा हम इसमें मिक्स कर देंगे। और अब इस मसाले में मैंने 20 से 25 काली मिर्ची ऐड कर दी है। तो चलिए अब इस सारे मसाले को हम एक ग्राइंडिंग जार में डाल लेते हैं। तो छोटे वाला जार लिया है, उसमें ये सारे मसाले हम डाल देंगे। तो ये देखिए इसमें मैंने भुना हुआ जीरा, कच्चा जीरा और काली मिर्ची ऐड कर दी है। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं दो बड़े चम्मच भरकर काले नमक के। साथ में ही इसमें हम डेढ़ चम्मच नॉर्मल नमक का डाल रहे हैं जो हम सब्जी वगैरह में यूज़ करते हैं। और अब साथ में ही इसमें डाल देंगे सौंठ पाउडर, यानी कि जिंजर पाउडर या फिर अदरक का पाउडर भी हम इसे बोलते हैं। तो अब इसको हम डाल देंगे एक चम्मच। तो ये एक चम्मच हमने सौंठ पाउडर इसमें डाल दिया है। और अब ये सारे मसाले डालकर हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारा मसाला जो है वो अच्छे से ग्राइंड हो गया है। इसको हमने अच्छे से ग्राइंड करना है, यानी कि हमने इसको बहुत ही बारीक पीसना है। तो ये मसाला हमारा अच्छे से ग्राइंड हो गया है। ढक्कन को खोलते ही इसकी खुशबू जो है वो सारे घर में फैल गई है। खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो चलिए अब इस मसाले को हम एक एयर टाइट कंटेनर में फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कंटेनर ले लिया है जो कि बिल्कुल साफ है और ड्राई है। कंटेनर जो है वो बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। इस मसाले को आप एक बार बना लें और सालों साल ये मसाला खराब नहीं होगा। तो ये देखिए मैंने इसे एक जार में फिल कर लिया है। तो आइए अब इस मसाले को यूज करके हम शिकंजी तैयार करते हैं। तो चलिए अब शिकंजी भी जल्दी से हम बना ही लेते हैं।
तो यहाँ पर हम दो तरह की शिकंजी बना रहे हैं, नमकीन शिकंजी सोडा के साथ और दूसरी बना रहे हैं मीठी शिकंजी। तो सबसे पहले हम इन ग्लासेस में आइस डाल लेंगे। जितना ठंडा आप करना चाहें उतनी आइस आप इसमें ऐड कर लें। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू का रस। तो दोनों में एक एक नींबू का रस डाल दिया है। और अब साथ में ऐड कर रही हूँ एक गिलास में चीनी। एक गिलास हमने नमकीन बनाना है तो उसमें चीनी ऐड नहीं करेंगे। तो इसमें मैंने चीनी ऐड कर दी है एक चम्मच। और अब हम दोनों में ऐड करेंगे shikanji masala. तो ये शिकंजी मसाला हम दोनों में ऐड कर देंगे। तो दोनों ग्लासेस में हमने shikanji masala ऐड कर दिया है। और अब नमकीन वाले ग्लास में हम डाल रहे हैं सोडा वाटर। तो ये सोडा वाटर हमने ऐड कर दिया है इसमें। और दूसरे वाले ग्लास में हम नॉर्मल वाटर ऐड कर देंगे। तो इसमें मैं ठंडा पानी ही ऐड कर रही हूँ। तो ये हमने दोनों ग्लास अच्छे से फिल कर लिए हैं। तो चलिए अब इनको एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो ये सोडा वाले गिलास को भी हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और दूसरे गिलास को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये दोनों ग्लासेस को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये शिकंजी जो है वो हमारी बनकर एकदम तैयार है। तो इन पे मैं डाल रही हूँ एक एक पुदीने की पत्ती और साथ में ही हम साइड पर लगा देंगे एक एक लेमन का पीस। तो ये लेमन के पीसेस हमने इस पे लगा दिए हैं। तो ये हमारी शिकंजी जो है वो बनकर एकदम तैयार है। जब हमने शिकंजी मसाला बनाया था तो उसमें चीनी ऐड नहीं की थी। आप चाहें तो उसमें चीनी के जगह थोड़ी सी धागा मिश्री भी ऐड कर सकते हैं। उसे बिल्कुल बारीक पीस लीजिए और उसमें ऐड कर दीजिए। तो आप इस मसाले को इस गर्मी ज़रूर बनाएँ और मिनटों में शिकंजी को तैयार करें। हमने इसमें काला नमक भी ऐड किया है, जो हमारे डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। आप इस मसाले को सैलेड या फिर फ्रूट पर लगाकर भी खा सकते हैं। इससे टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। गर्मियों में ये शिकंजी आपको एकदम तरोताज़ा कर देगी। तो आप इस मसाले को एक बार ज़रूर बनाएँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो मिलते हैं हम हमारी अगली वीडियो में। तब तक stay safe, stay healthy and thanks for watching my video. Bye bye.